मैया तुमने बुलाओ हमें आए माँ, मैया खोले रखी ना अपनी के बारिया। मोरी मैया कृपा करे जगदम्बे महारानी, मैया तुमने बुलाओ हमें आए हो माँ। सुनता दीदी, अरे चिंकी की मम्मी आज कहाँ से भूल पड़ी है? अरे हम फूल लेने जा रहे थे, थोड़ा मिट्टी भी लानी थी, जवारे बोने हैं। व्रत रत होगा, बड़े होमा गा रही हो, व्रत रखा है आपने भी? काहे का व्रत? हमने तो कोई व्रत नहीं रखा है, बस ऐसे ही गा रहे थे। क्या है? लो कर लो बात, आपको नहीं पता आज से नवरात्रि चालू हो गई है? ए, सच में? हे भगवान, मुझे तो पता भी नहीं था। सच में चिंकी की मम्मी, मैं तो ऐसे ही गा रही थी। ओ my गॉड, मुझे लग रहा है माता मेरे कंठे विराज गई है सच में। <laughs> चलो ये तो अच्छी बात है, अब तो पता चल गया। व्रत रहोगी क्या? देखो व्रत की तो नहीं कह सकती हूँ, पर हाँ पूजा तो मैं करती हूँ। पूजा पाठ में मैं सबसे आगे हूँ। अब व्रत का पता चले, देखती हूँ घर में कौन कौन व्रत है। बताते हैं नवरात्रि का व्रत रहो ना तो सारे संकट दूर होते हैं। माता रानी से जो कुछ मांगो इन नौ दिन में पूरा होता है। अच्छे से पूजा पाठ करो, दुर्गा कवच पढ़ो, हैं, दोनों टाइम उनकी जोत जलाओ, जवारे बो, अखंड जोत जलाओ, बहुत पुण्य मिलता है। वो तो मुझे पता है, पर क्या करूं चिंकी की मम्मी, एक टेंशन है मेरे दिमाग में। बिना रोटी खाए ना मेरा गुजारा नहीं होता है। मैं तो जाने कब से माता रानी से यही बोल रही हूँ कि मैया मुझे कोई अच्छा रास्ता दिखा, मेरे ससुरे वाले खाए जा रहे हैं, पूरे दिन काम करवाते हैं, पूरे दिन काम करवाते हैं, एक पल के लिए चैन नहीं है। तभी तो यहाँ आके बैठ गई थी चुपके से, लाती लगाए रहते हैं। पर मुझे तो माता रानी से बहुत कुछ मांगना है, उसके लिए व्रत करना पड़ेगा। और क्या सुनता दीदी, अब बताओ, व्रत नहीं करोगी, पूजा पाठ नहीं करोगी तो फल कहाँ से मिलेगा? अरे चिंकी की मम्मी तुमने भी ना। चलो ठीक है, देखती हूँ, अगर हिम्मत बन गई तो एक दिन बनी रहूँगी। चलो ठीक है, देख लेना, ना हो पाए ना तो पहला और लास्ट बनी रहना। मैं चलती हूँ, मुझे लेट हो जाएगा, मुझे तो खप्पर रखना है। ठीक है।
बड़ी आई, फल चाहिए, फल की चेष्टा करती है, कर्म नहीं करेंगी, जैसे कोई जानता ना हो कितनी भोली बन के दिखा रही। आज से नवरात्रि चालू हो गई है। मेरी तरफ से पूरे भारतवासियों को हैप्पी नवरात्रि। माता रानी आपके घर में हमेशा भंडारे भरे रखें, सबको हमेशा खुश रखें।
लक्ष्मी बहू, ओ लक्ष्मी बहू।
जी माँ जी, बुला रही थी क्या?
हाँ बुलाने आई हूँ, दादी बैठी हैं, जबारे अबारे बोने हैं तो उससे बोला था कि उसमें खप्पर में मिट्टी इट्टी जबारे अबारे वो कर देना, जो डाल देना, डाल दिए सब कुछ इंतजाम कर दिया?
सारा इंतजाम हमने कर दिया है, बस चौकी में बैठाने बैठाने हैं।
अरे तो चलो फिर कब बैठा लोगी? शाम को? चलो बैठा दिए जाए वरना मुहूर्त निकल जाएगा।
हाँ माँ जी चलती हूँ, बस सब्जी छोंकनी थी छोंक दूँ, नहीं तो फिर बच्चे लोग और सब लोगों को टाइम हो जाएगा ना खाना खाने का। बस आप चलिए, मैं आती हूँ सब्जी छोंक के।
अरे बेटा तू नौ दिन का व्रत है, तू खाना बना रही है, बाकी सुनता और प्रिया सब कहाँ गई? उनसे बोल दे वो बना लेंगी। हम नौ दिन तो कम से कम ढंग से बना ही सकती है ना।
प्रिया भी तो व्रत है।
प्रिया ने भी रखा है क्या?
हाँ प्रिया भी व्रत है। अब जब प्रिया है मैं हूँ तो क्या है, मुंह बांध के नाक बांध के बना लूँगी।
उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, सुनता बहू है वो बना लेगी। सुनता बहू, आ सुनता बहू कहाँ है, इधर आ।
जी माँ जी बताइए।
कहाँ थी? हैं, गला फाड़ फाड़ के चिल्ला रही हूँ, सुनाई नहीं दे रहा। क्या कर रही थी, नहा रही थी क्या?
नहीं तो बैठी थी, मन नहीं लग रहा था तो बाहर जाके बैठ गई थी।
ओ चल कोई बात नहीं, सब मन लगेगा भी। देख एक काम कर, जा सब्जी छौंक दे और जब सब्जी छौंक के नहा ले जाके फिर आके रोटी बना ले।
क्यों माँ जी, दीदी तो बना रही है।
मेरी बात सुन बेटा, दीदी और प्रिया दोनों नौ नौ दिन का व्रत की हैं, ठीक है? तो जवारे भी बोने हैं, पूजा भी करनी है, समझ गई? तो तू बना ले खाना। अब नौ दिन वो खाना बनाएंगी, आटा जाएगा, कहीं कुछ है कहीं कुछ है, तो अब रह रही हैं तो अच्छे से रह लें, काहे के लिए लच्छो तो।
खाना बना ली, प्रिया दीदी व्रत है, मैं व्रत नहीं रहूंगी तो ये मुझसे ना नौ दिन ना दाब के काम लेंगी। ओए भगवान क्या करूं, कुछ सोच नहीं पा रही हूँ। माता रानी बुद्धि दो मुझे।
क्या हुआ सुनता बहू, वो टेढ़ा मेढ़ा मुँह काहे बनाए है? मैं कुछ कह रही हूँ सुनाई नहीं दे रहा है? उधर क्या सोच रही है टाक में हाथ, टोनी में हाथ लगा के?
है माँ जी <laughs> कुछ नहीं सोच रही थी, ये कह रही थी कि <laughs> खाना बनाने की तो कोई बात नहीं है, बना लेंगे। कह <laughs> कोई भी बनाए घर में, हम भी नाक आँख दाब के बना लेंगे, मुंह दाब के।
कहे नाक मुँह दाब के क्यों बना लेगी? खाना तुझे महकता है क्या? है?
अरे महकता नहीं है, हम भी तो व्रत हैं। <laughs> आपको हम सरप्राइज देने की तैयारी में थे, लेकिन आपने अभी पोल खुलवा ली। चलो कोई बात नहीं है, अब व्रत है तो क्या किया जाएगा उसमें। दीदी बनाए, हम बनाए, प्रिया बनाए, बात तो एक ही है।
क्या हाँ? बात कर रही सुनता बहू, तुमने व्रत रखा है?
<laughs> और क्या, अब सब कोई व्रत रहता है, सब कोई पूजा पाठ करता है, तो मैं कैसे रह जाऊंगी? मैं भी करूंगी, मुझे भी कुछ मांगना है माता रानी से। अब मैं ऐसी थोड़ी ना फिरती रहूंगी, पूरी जिंदगी काम ही करते।
अरे बेटा ये तो अच्छी बात है, आज की डेट में भक्ति करता ही कौन है, हैं? मुझे तो बड़ी खुशी हुई सुन के, और मुझे लग नहीं रहा, थोड़ा सा असमंजस में हूँ। हैं लक्ष्मी बहू?
जी माँ जी।
तुझे विश्वास हो रहा है सुनता की बातों में कि नौ दिन का व्रत रह लेगी?
हाँ माँ जी, क्यों नहीं, क्यों नहीं रह लेंगी, रह लेंगी, हमें तो हो रहा है। लो माँ जी, अब हो गया ना विश्वास, अब तो दीदी ने भी बोल दिया। अब बताइए, अब खाना कौन बनाएगा? <laughs> आप या फिर पापा जी या फिर दीदी को बुलाएंगी उनके ससुराल से? नौ दिन के लिए बुला लेती।
हैं पागल कहीं की, दीदी को बुलाऊंगी, दीदी अपने घर में पूजा पाठ नहीं करेगी, हैं? वो इधर खाना बनाने आएगी। बुद्धि उद्धि है तेरे?
अरे माँ जी कोई बात नहीं, रहने दीजिए ना, हम बना लेंगे, हर बार बनाते तो हैं। लो बोल तो दिया दीदी ने कि वो बना लेंगी, आप खामखा परेशान हो रही हैं, पता नहीं क्यों इतना दिमाग लगाती हैं। देखिए माँ जी, अब नौ दिन दिमाग मत लगाइएगा, ठीक है ना? खाना पीना कुछ खाना नहीं है, ए, वही व्रत में इंसान कितना खाता है, थोड़ा बहुत चाय वाय पी ली तो आपकी एनर्जी खत्म नहीं होने पाए। जब व्रत खंडित कर लो तो स्थायी रहो, जितनी एनर्जी है उसको संभाल के रखो नौ दिन के लिए।
सही कह रही है सुनता बहू, एनर्जी तो बचा के रखनी पड़े, क्योंकि तू व्रत है ना इसलिए। हैं? मुझे अपनी एनर्जी तेरे ऊपर पूरी खर्च करनी पड़ेगी, ताकना पड़ेगा तुझे। पता नहीं तू काम के चक्कर में बोल रही है व्रत है, ये सच में तू व्रत है, मुझे अभी विश्वास नहीं हो रहा है।
अरे माँ जी कभी तो विश्वास कर लिया करो मेरे ऊपर, आप ऐसा थोड़ी ना झूठ बोलती हूँ, अब तो मैं व्रत हूँ इसलिए तो झूठ बोल ही नहीं सकती। कोई बात नहीं है माँ जी, व्रत होंगी तभी तो छोटी बोल रही है, रहने दीजिए, मैं अभी खाना बना के आती हूँ।
हाँ लक्ष्मी बहू, अब तो बेटा बनाना ही पड़ेगा।
कोई बात नहीं है।
चल ठीक है, छौंक ले सब्जी अब जब तक मैं जाके इंतजाम लगवाती हूँ, तू आ जा, पूजा करते हैं। सुनता बहू तू भी नहा ले बेटा, आ जा तू भी पूजा कर ले।
ठीक है माँ जी।
<laughs> लक्ष्मी बहू प्रिया बहू व्रत है तो हम सुनता बहू खाना बना ले। सुनता बहू बनाएगी खाना मेरे ठेंगे से। बढ़िया आई। अब मैं भी व्रत रहूँगी नौ दिन। मुझे पता था कि यही होगा। अच्छा हुआ उसने बता दिया। चिंकिया की मम्मी, बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं नौ दिन व्रत रहूँगी।